क्या आपको पता है कि रावण को आखिर क्यों ब्रह्मज्ञानी कहा जाता था? क्योंकि उसकी नॉलेज वनस्पति, पेड़ पौधे और उनकी जड़ों में बहुत अधिक थी। उसे इन जड़ों का असली महत्व मालूम था। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल teej tyohar aur dharm में। दोस्तों, रावण को सभी एक विश्वज्ञानी, महापंडित या रावण के रूप में जानते थे, या फिर मैं यूं कहूं कि आज भी जानते हैं। रावण के अनुसार तंत्र से और जड़ी बूटी से पेड़ पौधों की कुछ क्रियाओं को करके आज भी कुछ भी हासिल किया जा सकता है। तकदीर बदल सकती है, भाग्य चमक सकता है। तो ये वीडियो को ध्यान से देखिएगा दोस्तों। रावण संहिता की आज मैं आप सभी को बहुत ही बड़ी जानकारी देने वाली हूँ। रावण न केवल एक महान विद्वान पंडित था, बल्कि वो एक ज्योतिष और भगवान शिव का परम भक्त भी था और अपने जमाने का एक महान साइंटिस्ट भी माना जाता था, जिसने पुष्पक विमान यानी कि एरोप्लेन की खोज करी थी। रावण अपने दस शीशों के कारण आज भी जाना जाता है, दशकों जिसके कारण उसका नाम दशानन पड़ा था। देखिए, रावण ने शिव तांडव स्तोत्र और शिव संहिता की रचना की थी। आज जो आप सभी शिव तांडव स्तोत्र का गान करते हैं वो भी रावण के द्वारा ही रचित थी। भगवान शंकर को प्रसन्न करने के लिए रावण के द्वारा ही इसकी रचना की गई थी। रावण संहिता में रावण के धनवान होने का राज सहित एक कई तंत्र मंत्र के बारे में भी लिखा गया है, जिसे गुप्त और गड़ा धन आपको बहुत ही आसानी से मिल सकता है। ये बात रावण संहिता में साफ-साफ लिखी हुई है, जिसमें रावण ने उनके धनवान होने का राज, धन प्राप्ति के अचूक उपाय और शक्तिशाली उपाय बताए हैं। दुनिया में ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं जो रावण को ज्ञान में पछाड़ सके। माना जाता है कि सौर मंडल में जितने भी ग्रह हैं वो संपूर्ण ग्रह रावण के इशारों पर ही चलते हैं। कोई भी ग्रह रावण के विरुद्ध कार्य नहीं कर सकता है। तो आप समझ सकते हैं कि रावण कितना बड़ा ज्ञानी था, कितना बड़ा शक्तिशाली था। यहाँ तक कि मेघनाद के जन्म के पूर्व जब वो अपनी माता यानी कि मंदोदरी के गर्भ में था, तब रावण ने उसे अमर बनाने के लिए सभी नक्षत्रों को एक साथ स्थिति में लाकर खड़ा कर दिया था। तो इस दौरान सभी ग्रहों ने रावण के निर्देशानुसार ही कार्य किया था, लेकिन केवल शनि ने अपना स्थान परिवर्तन कर दिया था, जिसके चलते मेघनाद को अमर बनाने का रावण का सपना सपना ही रह जाता है। और इसी कारण मेघनाद यशस्वी पराक्रमी योद्धा होने के बावजूद भी अल्प आयु का बन गया था। भले ही रामायण का सबसे नकारात्मक पात्र रावण था, उसी ने जानबूझकर सीता हरण किया था, क्योंकि कहा जाता है कि रावण जानता था कि प्रभु श्री राम, श्री रामचंद्र जो हैं वो भगवान विष्णु के अवतार हैं। यदि उनके हाथ किसी की मृत्यु होती है जो कि उसकी निश्चित थी, तो उसे बैकुंठ की प्राप्ति भी होती है।
ऐसे में उसने अपने पूरे परिवार के उद्धार के लिए जानबूझकर प्रभु श्री राम से शत्रुता की थी। तो चलिए इस वीडियो में मैं आज आपको बताती हूँ कि रावण द्वारा रचित कुछ ऐसी जड़ी बूटी के बारे में जिनके प्रयोग से आप इस दुनिया की हर एक खुशी को पा सकते हैं, अपनी हर एक मनोकामना इच्छा को पूर्ण कर सकते हैं। आज मैं आपको कुछ तांत्रिक वस्तुओं के बारे में बताऊंगी जिसे धारण करने के बाद व्यक्ति की आध्यात्म उन्नति होती है। व्यक्ति धनवान बनने के साथ ही गुणवान भी बन जाता है। आप अपने इशारों पर सबको नचा सकते हैं। आप जो भी बोलेंगे वही आपके साथ होगा। अर्थात इन्हें धारण करने के बाद आप दूसरे के मन मस्तिष्क को कंट्रोल कर सकते हैं, अर्थात आप दूसरे को अपने वशीभूत करते हैं, साथ ही साथ धनवान बन सकते हैं। ये माला जो जड़ आप धारण करने वाले हैं, इसे धारण करने के बाद इतनी धन संपदा आनी शुरू हो जाएगी जिसकी आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको कुछ साधारण उपाय बताऊंगी, उसके बाद जो जड़ आपको पहननी है उसके बारे में बताऊंगी। तो देखिए, अगर आप अपने हर काम में लाभ पाना चाहते हैं तो रावण संहिता के अनुसार किसी भी काम में सफलता ना मिले या फिर दुर्भाग्य आपका पीछा नहीं छोड़े तो आपको ये उपाय जरूर करना है। सफ़ेद दूर्वा आपको लेनी है और जिसमें कपिला गाय यानी कि सफ़ेद गाय के दूध के साथ आपको उसे पीस लेना है। इसके बाद इसका तिलक आपको लगाना है। ऐसा करने से जहां भी आप जाएंगे आपको उस कार्य में सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी। ये वशीकरण का भी काम करता है, जबरदस्त पावरफुल वशीकरण का ये काम करता है। दोस्तों, आज मैं आपको ऐसे ऐसे गुप्त जानकारी और उपाय बताऊंगी जो कि आपको किसी भी किताब में देखने, पढ़ने या फिर किसी बड़े बुजुर्ग से भी सुनने को नहीं मिलेगी। लेकिन उससे पहले आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप सभी हमारे चैनल teej tyohar aur dharm को सब्सक्राइब करने के साथ पास वाला बेल आइकन प्रेस करके वीडियो को लाइक करने के बाद कमेंट बॉक्स में तुरंत जय श्री राम जरूर लिख दीजिए। देखिए, रावण संहिता के अनुसार अगर जातकों को व्यापार में नुकसान बहुत ज़्यादा हो रहा है या फिर जातकों को धन में हमेशा कमी बनी रहती है तो कुबेर मंत्र का जाप जरूर करना चाहिए। रावण कहता है कि इसके लिए जातक को सच्चे मन और पूरी श्रद्धा के साथ कुबेर मंत्र जरूर जपना चाहिए। कुबेर मंत्र आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। आपको कम से भी कम 108 बार इसका जाप अवश्य नित्य रूप से जरूर करना चाहिए। इस मंत्र का जाप आप सभी होली या दिवाली या कभी भी कितना भी जितना जाप कर सके जरूर कीजिएगा। इसका पॉजिटिव रिजल्ट आपको हमेशा मिलता रहेगा। आपके घर में तीन महीने के भीतर इतना ज़्यादा धन संपदा आ जाएगी जिसके बारे में आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। लेकिन रावण संहिता की किताब कहती है कि नित्य रूप से अगर इन्हें तीन माह तक 108 बार पूरी लगन और मेहनत से किया जाए तो उस व्यक्ति के ऊपर घर में माँ लक्ष्मी और कुबेर देव का आना निश्चित हो जाता है। लेकिन जब आप इसका जाप करें तो अपने सामने कौड़ियाँ, सात कौड़ी अवश्य रख लें। इससे ये दुगनी तेजी से कार्य करना प्रारंभ कर देता है और जब आपके तीन महीने पूरे हो जाएं तो उसे उठा करके उन कौड़ियों को आप अपने पैसे वाले स्थान पर रख दीजिए। मान्यता है कि ऐसा करने से जीवन में कभी भी धन धान्य की कोई कमी नहीं हो सकती। ऐसा मैं नहीं कह रही, बल्कि रावण संहिता की ये किताब कहती है। चलिए अब इस वीडियो में जानते हैं रावण जी के अनुसार कौन सी जड़ी बूटी को धारण करने के बारे में उन्होंने कहा है। कौन सी ऐसी जड़ी बूटी है जिसे धारण करने से हम अपनी हर इच्छा को पूर्ण कर सकते हैं, जिसे धारण करने के बाद हम अपनी तकदीर को बदल सकते हैं, अपने बुरे समय को समाप्त कर सकते हैं, अपने भाग्य को चमका सकते हैं। पहला है काला धतूरा। ध्यान से सुनिएगा, रावण कहता है रावण संहिता के अनुसार कि जितनी भी समाज में अनहोनियां होती हैं, दुर्घटनाएं होती हैं, मान सम्मान की हानि होती है, जीवन में तरक्की नहीं मिल पाती है, व्यक्ति हर समय परेशान बना रहता है, जो कि ग्रहों के कारण होता है, शनि के कारण होता है। तो ऐसा माना जाता है कि काला धतूरे की जो जड़ होती है इसके अंदर भैरव बाबा का वास होता है, महाकाल का वास माना जाता है और साथ ही साथ भगवान शनि देव का भी इसी के अंदर वास माना जाता है। तो ऐसा कहा गया है कि काले धतूरे की जड़ जो भी व्यक्ति धारण करता है उसका धनवान बनना निश्चित हो जाता है। मान सम्मान प्रतिष्ठा प्राप्त होने के साथ साथ ही वो राजनीति क्षेत्र में जुड़े भी रहता है। सभी लोग उसकी बात मानते हैं और उसके इशारे पर दुनिया चलना शुरू हो जाती है। अगर कोई व्यक्ति तुरंत ही धनवान बनना चाहता है या फिर सट्टे में विजय प्राप्त करना चाहता है या शेयर मार्केट में अच्छे लाभ या मुनाफा कमाना चाहता है, काले बाजारी से धन प्राप्त करना चाहता है, तो ऐसे व्यक्ति को काले धतूरे की जड़ जरूर धारण करनी चाहिए। दोस्तों, कैसे धारण करें, कब धारण करें और कौन से दिन धारण करें, ये बाकी की जानकारी वीडियो समाप्त होने के समय मैं आपको बताऊंगी। लेकिन सबसे पहले आप ये समझिए कि रावण जी कहते हैं कि काले एरण की जो जड़ होती है, वैसे तो एरण दो प्रकार की होती है, सफ़ेद, काला और लाल भी होती है। लाल तो आपको बहुत ही आसानी से मिल जाती है, लेकिन काला एरण जो है वो भी अगर आप थोड़ा सा ढूंढें तो आपको कहीं भी मिल जाएगी। यत्र तत्र वो ये रहती ही है, लेकिन आपको इसे थोड़ा सा ढूंढना पड़ेगा। कोई कठिन नहीं है, लेकिन थोड़ा सा दुर्लभ है। ऐसा माना जाता है कि एरण माता पार्वती का स्वरूप होता है। माता पार्वती इसके अंदर ही उत्पन्न हुई थी, इसलिए जो भी व्यक्ति काला एरण की जड़ को धारण कर लेता है, इस व्यक्ति के अंदर सभी प्रकार की महाशक्तियां अपने आप ही पैदा हो जाती है, उत्पन्न हो जाती है, क्योंकि माँ पार्वती की कृपा उसको प्राप्त हो जाती है। ऐसे व्यक्ति के शरीर में सम्मोहन की सिद्धियां बढ़ने लगती है। ऐसे व्यक्ति पर माँ लक्ष्मी खुलकर धन लुटाना शुरू कर देती है। अगली जो चीज़ आप धारण कर सकते हैं वो है काली हल्दी। ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, मार्केट में सबसे ज़्यादा बिकने वाली जो तांत्रिक चीज़ होती है वो है काली हल्दी। कहा जाता है कि काली हल्दी के अंदर साक्षात माँ काली का स्वरूप विद्यमान होता है। जो भी व्यक्ति काली हल्दी की जड़ या फिर काली हल्दी को धारण कर लेता है उसके अंदर अपार शक्तियाँ, माँ काली की सिद्धियाँ उसे प्राप्त हो जाती है और ऐसा व्यक्ति चलती हुई ट्रेन को भी रोक सकता है। ऐसा मैं नहीं कहती बल्कि रावण संहिता कहती है। जिस व्यक्ति के पास काली हल्दी होती है उसके ऊपर नोटों की बारिश होना निश्चित हो जाता है। ये दोस्तों जानकारियां आपको किसी भी किताब में पढ़ने को नहीं मिलेगी बल्कि रावण संहिता के अंदर ही मिलेगी। जिसके पास काली हल्दी होती है ऐसे व्यक्ति से काली शक्तियां हमेशा दूर भागती है। ऐसे व्यक्ति के ऊपर साक्षात माँ लक्ष्मी, माँ काली उसकी रक्षा करती है, पुत्र की भांति उसका पालन पोषण करती है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताती हूँ कि इन जड़ों को आपको कब किस नक्षत्र में धारण करना है, किस दिन करना है, किस समय करना है, शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। लेकिन उससे पहले आप सभी से एक बार फिर से मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब, पास वाला बेल आइकन प्रेस करने के बाद कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखिए अगर आप एक सच्चे सनातनी हैं और पेड़ पौधों में ईश्वर के वास को मानते हैं तो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इन जड़ों को धारण करने से पहले एक दिन पहले ही आपको इन सभी जड़ों को, पौधों को निमंत्रण देकर आना है एक दिन पहले। जैसे कि शुभ मुहूर्त जो है आपका दिवाली, होली या फिर कोई भी ऐसा त्यौहार जो मुहूर्त में पड़ने वाला हो, रवि पुष्य नक्षत्र हो, गुरु पुष्य नक्षत्र हो या फिर सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा हो, कोई भी शुभ मुहूर्त में आप इसे धारण कर सकते हैं, लेकिन उसके एक दिन पहले ही आपको निमंत्रण देकर आना होगा। जैसे मान लीजिए आपको रविवार के दिन इसे धारण करना है तो शनिवार के दिन ही आप इस पौधे की जड़ को निमंत्रण देकर आ जाएं। इसके बाद आपको रविवार के दिन यानी कि जिस दिन इस जड़ को धारण करना है उस दिन सबसे पहले आपको चावल रख लेने हैं, पीले चावल आप रखें। उसके बाद पांच अगरबत्ती आपको लेनी है और आपको नारियल रख लेना है, जिसके बाद आपको अगरबत्ती जलानी है वहीं पर और आपको नारियल भी वहीं पर भेंट चढ़ा देना है, जो पेड़ आप जिसकी जड़ को लेकर आना चाहते हैं। जैसे कि आप काले धतूरे की जड़ को लेकर आना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको वहां पर नारियल भेंट करना है, चावल चढ़ा देने हैं। फिर आपको प्रार्थना करनी है कि हे औषधि महाराज, वृक्षराज, मैं आपकी जड़ का प्रयोग करना चाहता हूँ इस कार्य के लिए। ये बोल करके आपको धन प्राप्ति के लिए, शनि की जो कुदृष्टि है उससे बचाने के लिए आप मेरा आत्म कल्याण करें। इस प्रकार से प्रार्थना जरूर करनी है।
जो भी जड़ आप लेकर आएँ उसकी प्रार्थना करके ही आप लाएँ। इसके बाद आप उन्हें बोलना कि कल मैं आपको सूर्योदय से पहले आपको यहाँ से लेकर जाऊँगा, कृपया आप मुझे अनुमति दें। इस प्रकार से प्रार्थना कर लेनी है और आपको फिर अगली सुबह उस जड़ को स्नान करके लेकर आ जाना है। चुपके से इस जड़ को लेकर आएँ बिना किसी को बताए। फिर आप इसके जड़ को सर्वप्रथम गंगा जल से या फिर कच्चे दूध से स्नान करा दें। कुमकुम रोली या अक्षत लगाकर इसको सबसे पहले आपको अपने पूजा घर में रख देना है, पूजा करनी है और इसके बाद चांदी के तावीज़ में डालकर इसे आप धारण कर लीजिएगा, क्योंकि चांदी के ताबीज़ जो होते हैं वो शीतल होते हैं, आपको कोई भी नकारात्मक प्रभाव से बचाने का कार्य करते हैं। आपको चांदी के तावीज़ में इसे डालना है और पहन लेना है। अगर शुभ दिन की मैं बात करूं तो बुधवार और शनिवार, ये दो दिन हमारे महाशास्त्रों में कहे गए हैं कि इस दिन यानी कि बुध जो है वो तांत्रिक देव कहा जाता है और शनि को प्रकृति कहा जाता है। जड़ी बूटी इस दिन धारण करने से उग्रता होती है, तुरंत रिजल्ट प्राप्त हो जाता है और प्रकृति हमारा साथ देना शुरू कर देती है। तो दोस्तों बुधवार और शनिवार के दिन भी आप इसे पहन सकते हैं। दोस्तों इन जड़ों की जितने भी रिजल्ट मैंने आपको बताए हैं ना, वो तो सिर्फ एक परसेंट रिजल्ट है। इन जड़ों को धारण करने के बाद आप अपने मन की हर एक इच्छा को पूर्ण कर सकते हैं, चाहे वो किसी को अपने वशीभूत करना हो या फिर नौकरी में प्रमोशन पाना है या फिर प्रॉपर्टी खरीदनी है या फिर संतान प्राप्ति ही क्यों ना हो, हर तरीके से ये जड़ें कारगर ही सिद्ध होती है। इन्हें ज़रूर धारण कीजिएगा। इनसे जुड़े हुए कोई प्रश्न जो आपके मन में चल रहे हैं तो मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर पूछिएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब और पास वाला बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। तब तक के लिए जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम।